हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज जो Gorakhpur और Phulpur में जो उपचुनाव हुए हैं उसमें कांग्रेस पार्टी की तो जमानत जब्त होगी और हमारे राहुल गांधी बड़े प्यार से उसमें बधाई दे रहे हैं कि Gorakhpur और Phulpur उपचुनाव में जीतने वालों को बधाई और पता नहीं क्या चीज़ें। सत्तर साल तक तो राज किया है लेकिन आप अपनी जमानत तक नहीं बचा पा रहे हैं और सपा बसपा की जीत पर खुशी मना रहे हैं। आप कैसी पार्टी हैं? और वहीं आप बात कर रहे हैं अखिलेश यादव बड़े उससे आते हैं कि एनकाउंटर रोक देना चाहिए, ये वो। Mayawati और अखिलेश यादव को तो दोबारा चुनाव कराना चाहिए, क्यों दोबारा चुनाव नहीं कर रहे हैं? वहाँ पे तो ईवीएम हैक हो सकती है, हम मानते हैं कि वहाँ पे ईवीएम हैक हुई है। आज जीत गए तो अब सब खुशी मना रहे हैं, योगी और Modi पर सवाल उठा रहे हैं। जिस तरीके से ये जातिवादी पार्टियां अपने इस छोटी सी जीत पर बड़ी खुशी मना रही है, इनके लिए जीत मुबारक है, लेकिन आप मानिए कि इतने कम परसेंट पे ये जीते हुए हैं और अकेले बीजेपी से टक्कर लिया इन्होंने। बीजेपी अकेली पार्टी थी और ये मिलके चुनाव लड़ रहे थे तमाम जातिवादी और जो धर्म की राजनीति करते हैं। तो आप मानिए कि ये लोग कैसे देश का भला करेंगे? एक तो मूर्ति बनाती है Mayawati, दूसरी हमारे अखिलेश यादव अपने एक ही कुनबे के लिए काम करते हैं। इनका परिवार ही इतना बड़ा है कि पूरे राज्य के चक्कर में पूरे राज्य की जनता को छोड़कर ये अपने कुनबे को ही सोचते रहते हैं। अभी कुछ दिनों की बात है, फिर अभी कर्नाटक में चुनाव होंगे, वहाँ से ये कांग्रेस की सत्ता गायब हो जाएगी, तो सभी लोग फिर ईवीएम का मुद्दा उठाएंगे कि Modi ने तो चुनाव आयोग खरीद लिया है, ये वो तमाम बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे। अभी आप पार्टी भी इस चुनाव पे बड़ी खुश हो रही है, ममता बनर्जी बड़ी खुश हो रही है। भाई खुशी मना लो जितना मनाना है, 2019 के चुनाव में आप लोगों को हारना ही है। क्योंकि क्यों हारना है? क्योंकि इनके पास कोई प्रधानमंत्री का तो चेहरा है नहीं, Modi जैसे ईमानदार छवि के नेता इनके पास है नहीं। ये सब राहुल गांधी अपने को प्रधानमंत्री मानते हैं, ममता बनर्जी अपने को प्रधानमंत्री मानते हैं, अखिलेश यादव भी बोलेंगे अब मैं प्रधानमंत्री बनूंगा, और फिर वहाँ से Mayawati भी बोलेंगी। तो अभी तो ये सीट के लेकर कोई झगड़ा नहीं था, अब जब ये सीट बंटवारा होंगी तो कौन मानेगा कि मैं यहाँ पे, तो वहाँ पे असली झगड़ा होगा। अभी न तो चुनाव का वोटिंग उतना परसेंट था, एक छोटा सा चुनाव था, इतने बड़े राज्यों में जीत हो जाती है, वहाँ कोई ये नहीं बोलता है कि योगी या Modi का चमत्कार है, सब ऐसे चलता रहता है। ये सब ड्रामेबाजी है। छोटे चुनाव हो, उपचुनाव आते रहते हैं। आज के टाइम में तो ये ऐसा लगता है कि मॉनिटर का चुनाव भी हो तो उसमें भी मीडिया कवरेज करेगी और उसमें सवाल जवाब करेगी कि भाई Modi हार गए आपके उसमें, ये वो बहुत सारी अलग चीज़ें करते हैं। तो राजनीति है, कभी अप एंड डाउन तो हर चीज़ हर लाइफ में आता है, ये तो चुनाव है, तो हार जीत कोई बड़ी बात नहीं है, हर एक को सोचना है। पर हमें ये बात सोचनी पड़ेगी कि देश के लिए कौन सोचता है, देश के लिए कौन काम कर रहा है। क्या ये मूर्ति और परिवारवाद और जातिवाद पार्टियां हमारे देश का भला करेंगी? तो ये पार्टियों को हमें सबक सिखाना है और 2019 के लिए हमें एकजुट रहना है। और अखिलेश Mayawati जैसे लोग तो वैसे ही उत्तर प्रदेश को बर्बाद कर दिए थे। 2019 के चुनाव में इनको सबक मिलेगा। खुशी मना लीजिए, अगर आपको लगता है कि ऐसे आप जीत सकते हैं तो आपको जीत मुबारक।